ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः, ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमः श्री वर्धमानाय निर्धूत कलिलात्मने सालोकानां त्रिलोकानां यद्विद्यादर्पणायते। अहिंसा परमो धर्म की, महावीर भगवान की। प्रातः स्मरणीय परम पूज्याचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की जय। दो दिन पूर्व में भी प्रतिभास्थली के छात्राओं को लेकर के यहाँ पर शिक्षिकाएं आई थी, वही दृश्य आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और सुना है ये दो दिन तक लगातार यही श्रृंखला चलेगी। ज्ञान प्रत्येक जीव के पास रहता है, किंतु प्रतिभा प्रत्येक के पास हो अनिवार्य नहीं। ज्ञान अलग वस्तु है और प्रतिभा अलग वस्तु है। ज्ञान में जब समीचीनता आती है वह आस्था के बल पर आती है। आस्था अर्थात श्रद्धा, उसके अभाव में भी ज्ञान का अस्तित्व रहता है, किंतु वह मात्र अस्तित्व है उसका, उसके भीतर जो शक्ति है, ज्ञान के भीतर जो शक्ति है, उसको उद्घाटित करने की क्षमता आस्था में है। इसलिए गुरुदेव ने एक बार बहुत अच्छी बात कही है कि ज्ञान चिल्लाता है और आस्था झेलती है। हाँ, आस्था जो है ना झेलती है, ज्ञान आस्था के बिना मात्र चिल्लाता रहता है, उसका वह स्वभाव है।
और इस ज्ञान में यदि गंभीरता आती है तो आस्था के माध्यम से ही आती है, क्योंकि समीचीनता में कारण आस्था है। इसलिए आप लोगों को बहुत धैर्य के साथ उस ज्ञान की जो शक्ति है उसको उद्घाटित करने के लिए ही आप लोग सब कटिबद्ध हैं। इसलिए आप लोगों ने यहाँ पर प्रातः वेला में आकर के भी लगभग एक घंटा यहाँ पर ज्ञान की आराधना की है और पुनः ज्ञान की आराधना भक्ति के साथ करने के लिए आप लोग उपस्थित हैं। गुरुदेव के प्रति भक्ति आप लोगों ने की है, इसी प्रकार की भक्ति हमें भी करना है और आप लोगों को भी करना है, क्योंकि अकेली एक भक्ति में सामर्थ्य है। क्या सामर्थ्य है? एकापि समर्थेयम जन भक्तिर दुर्गतिम निवारयितुम पुण्यानि च पूरयितुम दातुम मुक्ति श्रियम कृतिन, ऐसी एक पंक्ति मिलती है। श्लोक पढ़ने को मिलता है भक्ति पाठ में। ये एकापि समर्था इयम भक्ति, यह एक ही भक्ति जिनेंद्र भगवान के प्रति की गई भक्ति, अकेली भक्ति में यह सामर्थ्य है। क्या सामर्थ्य है? दुर्गतिम निवारयितुम, दुर्गति से बचाने में सामर्थ्य अकेली एक प्रभु की अथवा गुरु की भक्ति में है। इसलिए निरंतर आपका उपयोग प्रभु भक्ति अथवा गुरु भक्ति में उपयोग आपका लग जाए, फिर वह ज्ञान के भीतर जो प्रतिभा है वह निश्चित रूप से उद्घाटित होगी। ये निश्चित बात है कि वस्तुतः आहार दान तो दिया जाता है, किंतु अभय दान देने की बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि छोटी-छोटी बालिकाएँ कभी-कभी उदास होकर के बैठ सकती है, क्योंकि वह शक्ति उसके भीतर होते हुए भी उसको उद्घाटित करने की जो क्षमता है वह धीरे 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 उसी में से प्रस्फुटित होगी। पक्की बात है।
कि सूर्य बहुत दूर है, किंतु सूर्य धरती पर आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, किंतु उसकी किरणें आ रही है। इसलिए गुरु दूर भी पहुँच गए हों तो हमें विकल्प नहीं, कोई चिंता नहीं, क्योंकि धरती पर सारी की सारी किरणें पहुँच रही हैं। और हम और आप सभी उसी सूर्य की किरणें हैं, ध्यान रखो। और वो सूर्य की किरणों में जो आभा रहती है, उन किरणों में कोई कम बेशी आभा नहीं रहती, यह ध्यान रखो। इसलिए चाहे वो चौथी कक्षा की बालिका हो, चाहे वह छठी सातवीं कक्षा की हो, चाहे बारहवीं कक्षा की हो, सबके पास वह ज्ञान की किरण विद्यमान है, क्योंकि सूर्य किरणों से पृथक है क्या? सूर्य मंडल है तो आभा भी मंडल है। किरणें, किरणों का जो समूह है वही तो आभा है। इसलिए कभी भी संकीर्णता नहीं होनी चाहिए। छोटा और बड़ा कोई भी जीव नहीं, जीव मात्र वह द्रव्य है, चैतन्यता जिसमें पाई जाती है उसका नाम जीव कहा है। और उसके भीतर से वह शक्ति धीरे धीरे वह विकसित होती चली जाती है। और गुरुदेव ने एक बार स्वाध्याय के दौरान यह भी कहा था कि शक्ति काम नहीं करती। सुन रहे हैं आप? हाँ, सब लोग सुने। शक्ति काम नहीं करती, शक्ति को काम में लिया जाता है। हाँ, सबके पास शक्ति है, शक्ति में, शक्ति को काम में लेने का हमें पुरुषार्थ है। एक बलवान व्यक्ति है, किंतु वह शक्ति का वह प्रयोग नहीं कर रहा है। तो शक्ति कहीं बाहर से आती है क्या? बाहर से नहीं आती, वह अपनी निजी शक्ति है। ज्ञान अपने आप को भी प्रकाशित करता है और पर वस्तु को भी प्रकाशित करने की क्षमता उसके अंदर है, इसलिए ज्ञान को स्वपर प्रकाशी कहा है।
अपने आप को भी प्रकाशित कर सकते हैं आप, और दूसरे को भी, जिसे प्रकाश नहीं मिल रहा है उसको भी प्रकाशित किया जाता है और अपने आप को भी प्रकाशित किया जाता है। इसलिए प्रत्येक जीव के भीतर वह अनंत शक्ति विद्यमान है, उसको उद्घाटित करने के लिए प्रभु के और गुरु के चरणों में शांत चित्त होकर के बैठ करके प्रभु की आराधना करते हैं, उनकी भक्ति करते हैं, उनकी स्तुति वंदना आदि करते हैं, तो निश्चित रूप से ज़्यादा मेहनत करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन मेहनत करना छोड़ दो ऐसा नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि हकीकत है, यथार्थता यह है कि प्रत्येक व्यक्ति के भीतर वही आत्म तत्व है। उसमें छोटे बड़े की परिकल्पना करना एकमात्र अज्ञान का परिणाम है। कोई बड़ा नहीं और कोई छोटा नहीं। स्वरूप की दृष्टि से कोई ना बड़ा है ना छोटा है। ये बहुत अच्छा विषय आपके सामने रख रहा हूं कि आनंद जो आता है वह किसके द्वारा आता है? आनंद ज्ञान के द्वारा नहीं। तो महाराज हम ज्ञानाभ्यास करना छोड़ दे क्या? मैं छोड़ने की बात नहीं कह रहा हूं, किंतु आनंद की बात करना चाहता हूं। और वह आनंद जो है, ज्ञान का जो फल है, उसका नाम आनंद कहा है आगम खारों ने। प्रीति दर्शनात्, ज्ञान का फल क्या है? प्रीति उत्पन्न करना, यह ज्ञान का फल माना गया, ज्ञान का वह रिजल्ट है। ज्ञान में नहीं आनंद आता, किंतु ज्ञान का फल जब सामने दिखता है उसको लेकर के आनंद की अनुभूति होती है। और विगत की ओर और अनागत की ओर दृष्टि यदि जाती है तो वह ज्ञान की ही दृष्टि जाती है। ज्ञान ही हमेशा अतीत की ओर और अनागत की ओर वह चला जाता है, और वर्तमान में जो आनंद आता है उससे वह वंचित रह जाता है। आनंद अतीत का नहीं, न अनागत का आनंद है, क्योंकि अनागत जो है वह भी वर्तमान में गुजर करके जाने वाला है। भविष्य में हम आनंद लेंगे इन फ्यूचर, और वर्तमान में आनंद आ रहा है, है? वर्तमान में जो आनंद, जैसे समझने के लिए शाम को आपको भोजन दिया जाएगा, ठीक है, आनंद आ रहा है अभी, भोजन दिया जाएगा, ये ज्ञान का विषय बन रहा है, किंतु आनंद का विषय नहीं बन रहा है वो। और सुबह आप लोगों ने नाश्ता कर ली, वो समय जो आनंद था वह अभी नहीं है। स्मृति उसकी है, उसका ज्ञान है, इसलिए ज्ञान में आनंद नहीं आता। आनंद जो है संवेदन में आता है, अनुभव में आनंद आता है। एक बहुत अच्छी बात हम कहना चाह रहे हैं, वह ये है कि वृषभनाथ भगवान को निर्वाण को प्राप्त करके कितना समय गुजर गया? एक युग गुजर गया, यूँ कहना चाहिए। युग के आदि में वो हुए थे। एक कोड़ा कोड़ी सागर प्रमाण काल व्यतीत हो गया है उनको निर्वाण को प्राप्त करके, ठीक है। अब महावीर भगवान को निर्वाण प्राप्त करके कब कितना समय व्यतीत हुआ? ज्यादा ज्यादा काल नहीं हुआ। तो ऐसा तो नहीं है कि महावीर भगवान को जो आनंद आ रहा है उससे कई गुना आनंद वृषभनाथ को आ रहा होगा, ऐसा नहीं, भूल जाओ, क्योंकि आनंद जो आता है वो वर्तमान में आता है। भोजन किसी ने कर लिया और कोई करने वाला है, दोनों को आनंद नहीं, जो कर रहा है उसको आनंद है। जो भोजन कर रहा है एट प्रेजेंट उसको आनंद आता है, इसका नाम ज्ञान का फल है। ये इसको बोलते हैं फल। अतीत का संवेदन नहीं, न अनागत का संवेदन, और पर का संवेदन नहीं, स्व का संवेदन होता है। कोई भी छात्र हो उसको आनंद जो आएगा वह स्व का आएगा, भले ही वो कम भी नंबर लेकर के आए, इसमें हमें कोई भी विकल्प नहीं, क्योंकि आज नहीं कल उसके अंदर भी वही विराटता है। अनंत शक्ति जो है वह केवल ज्ञान में है। आज वर्तमान में कोई कोई केवल ज्ञान है क्या? बोलो, नहीं है ना। तो केवल ज्ञान का आनंद ना मुझे है ना तुम्हें है, इसलिए बराबरी पर है, ध्यान रखना, टेंशन नहीं पड़ना कभी भी। इसको बोलते हैं अभयदान। सुन रहे क्या नहीं? हाँ, सब लोग सुने, बालिकाएँ तो सुन रही, छात्राएँ, लेकिन जो शिक्षिका हैं उनको भी इस ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। कभी-कभी छात्रों के तनाव को लेकर के शिक्षिकाओं को भी तनाव आता होगा, क्योंकि हमने इतने मेहनत की है, पुरुषार्थ किया है, फिर भी वह छात्र अनुपात से जो नंबर लेकर के आना चाहिए वह नहीं आ पा रहा है अथवा फेल होने को है, वो जितना तनावपूर्ण स्थिति में नहीं उससे ज़्यादा तनाव टीचर को होता है। क्यों? क्योंकि महाराज हमारे माथे पर है, हा? हमारे माथे पर है, कथनचित कह सकते हैं किंतु एकांत नहीं है, क्योंकि जिसके अंदर योग्यता जितनी रहेगी उतना ही उसका विकास होता है। इसलिए आप लोगों को पुरुषार्थ तो करना है, किंतु पुरुषार्थ की एक सीमा होती है, क्योंकि एक ही टीचर है। मान लो पचास बच्चे पढ़ रहे हैं और पचास बच्चों को किसी भी प्रकार से पक्षपात किए बिना समान रूप से ज्ञान दिया जा रहा है, किंतु लेने की क्षमता जिसके अंदर जितनी होगी उतना ही वह ले पाएगा। पक्की बात है। ज्यादा हो सकता है क्या? मान लो किसी को दूध पिलाना है, एक जग है दूध भरा हुआ, आप पिला सकते हैं। जिसकी क्षमता एक जग दूध पीने की है उसी को आप पिला सकते हैं, ध्यान रखो। और जिसकी मान लो एक ग्लास पीने की क्षमता है उसको एक ग्लास से एक बूंद भी ज्यादा पिला नहीं पाएँगे। इसको बोलते हैं एबिलिटी, क्षमता, योग्यता इसी को बोलते हैं। इसलिए योग्यता के अनुरूप विकास होता है, उसका, उसकी योग्यता जल्दी से जल्दी उद्घाटित हो, इस भावना के साथ पुरुषार्थ किया जा सकता है, किंतु समय भी अपेक्षित है। आम पकता है, पकेगा निश्चित बात है, योग्यता उसके अंदर है, किंतु उस योग्यता का उद्घाटन समय पा करके होगा। वह आम बिल्कुल केरे के बराबर भी नहीं है, चने के बराबर है, उसको पकाने वाला कितना भी वो कुशल माली क्यों न हो, पका नहीं सकता, क्योंकि उसके अंदर योग्यता नहीं। इसलिए योग्यता का मूल्यांकन करने की आवश्यकता है और उसकी योग्यता जल्दी से जल्दी उद्घाटित हो, इस ढंग से पुरुषार्थ किया जा सकता, उसकी एक सीमा है।
इसलिए चाहे वह वृषभनाथ भगवान हो, चाहे वीर प्रभु हो, दोनों को जो आनंद आ रहा है वह वर्तमान का आनंद आता, अतीत अनागत का संभव ही नहीं। अतीत और अनागत का ज्ञान तो संभव है, किंतु संवेदन वर्तमान का होता है। यदि अतीत का भी यदि संवेदन हम मान लें तो सबसे ज्यादा दुखी भगवान सिद्ध होंगे, क्योंकि अतीत के अनंतानंत जो सांसारिक दशा में जो पर्याय थी वो सारे सारे पर्याय केवल ज्ञान के विषय बन रहे हैं। इसके बावजूद भी उनको कोई दुख का संवेदन नहीं हो सकता, क्योंकि प्रत्येक जीव अतीत में अनंत बार नरक गति को प्राप्त किया, अनंत बार निगोद अवस्था को प्राप्त किया, अनंत बार देव पर्याय को और अनंत बार मनुष्य पर्याय को, विभिन्न प्रकार के उत्पत्ति के स्थान जितने भी हैं उनमें वह उत्पन्न होकर के सुख दुख का अनुभव किया है अतीत में, किंतु मोह कर्म का अभाव होने के उपरांत वो सारे सारे पर्याय ज्ञान के विषय तो बन सकती हैं, किंतु संवेदन का विषय संभव नहीं है। इसलिए आनंद जो आता है वह ज्ञान में नहीं, किंतु संवेदन में आनंद आता है, जिसको ज्ञान का फल कहा है। आपको क्या चाहिए? ज्ञान। क्या ज्ञान का फल? हाँ, इसको बोलते हैं आनंद ले अपने अपनी क्षमता के अनुरूप। कभी भी तनावपूर्ण स्थिति में नहीं आना, किंतु निरंतर पुरुषार्थशील बने रहो। हाँ, एक दूसरे के विकास को लेकर के टेंशन में नहीं आना, हम भी वहां तक पहुंचेंगे ऐसा गुरुदेव ने कहा है। इस प्रकार आपको धारणा बना लेनी चाहिए, क्योंकि हम लोग भी आप ही जैसे थे और यहाँ तक गुरुदेव ले आए हैं। लेने की क्षमता हमारे भीतर जो थी उसको उद्घाटित करने का श्रेय यदि जाता है तो गुरु को श्रेय जाता है। हाँ। अब थोड़ा सा आनंद पा रहे हैं, लेकिन दशा जो थी प्रत्येक व्यक्ति की वही दशा थी। इसलिए हमेशा परिणाम को शांत बनाने का पुरुषार्थ करो, और जो व्यक्ति प्रभु और गुरु की भक्ति में डूब जाता है उसका ज्ञान बहुत जल्दी उद्घाटित होगा, ये ध्यान रखो, क्योंकि यह आस्था का विषय है, विश्वास का विषय है, श्रद्धान का विषय है।
सुबह चर्चा चल रही थी, छोटी छोटी बालिकाएँ अपने ढंग से साहित्यिक शब्द शैली में अच्छे अच्छे साहित्यिक शब्दों का चयन करके बोल रही थी। हम तुलना कर रहे थे अपने आप को, हम भी बोलते हैं, लेकिन साहित्यिक शब्द बहुत कम मात्रा में निकल पाते हैं, किंतु शब्द तो निकलते हैं, किंतु शब्दों का निकलना अलग और साहित्य के माध्यम से दूसरा आनंद का अनुभव लेता है। साहित्य के माध्यम से जो आनंद आता है वह अन्य शब्दों के माध्यम से नहीं आता, एक प्रभाव है उसका। लेकिन सभी लोग उसी ओर ध्यान न दें, जो बड़े हुए हैं उनको साहित्य की ओर नहीं देखना, उसके भावों की ओर देखने का पुरुषार्थ करना चाहिए। अन्यथा हम तो साहित्यिक रहे नहीं, हम क्या दे पाएँगे। किंतु साहित्य का जो अर्थ दिया है गुरुदेव ने, उसको भी दो मिनट में आपके सामने रखता हूँ। जो हित से सहित होता है, जो हित से सहित होता है उसका नाम साहित्य है। हाँ, यानी जिन शब्दों के माध्यम से आत्मा का हित हो सके उस शब्द का नाम ही साहित्यिक शब्द है वो, और कुछ है ही नहीं इसमें। क्योंकि कवि महोदय बैठे हैं साहित्यिक शब्दों में आपके सामने धारा प्रवाह काव्य पाठ करके आपको मंत्र मुग्ध कर सकते हैं, किंतु जिसके पास साहित्य नहीं वह कैसा होगा। किंतु आचार्य कहते हैं जिन जिस ज्ञान के माध्यम से अथवा जिन शब्दों के माध्यम से, जिन वचनों के माध्यम से आत्मा का हित हो सके उसी का नाम साहित्यिक माना जाता है, शब्द। इसलिए हम शुरू से अपने आप में रहे, क्योंकि एजुकेशन तो मेरा उतना नहीं जितना आपका है, है? बारहवीं कक्षा वाले भी छात्राएँ बैठी हैं, जो कि हम टेंथ वाले हैं, दसवीं कक्षा पास की है जैसे तैसे, मतलब ज्यादा अंक नहीं। हाँ। सुनो तो, मैं अपने आप में प्रसन्न हूँ, क्योंकि मुझे पूर्णांक मिल जाए काफी है। पूर्णांक नौ का अंक होता है, हमें परीक्षा में नौवीं अंक मिल जाए तो आपसे भी मैं प्रसन्न रह सकता हूँ, क्योंकि पूर्णता का वह प्रतीक है और पूर्ण ज्ञान का अर्थ केवल ज्ञान होता है। इसलिए आप लोगों को भी जल्दी से जल्दी पूर्ण अंक मिल जाए तो केवल ज्ञान का अनुभव कर सको। ये भगवान से और गुरु से मैं प्रार्थना कर रहा हूँ कि हमसे भी जल्दी से जल्दी पूर्णांक जो नीचे बैठे हैं उनको मिल जाए, ताकि वह जल्दी से जल्दी वो भी ऊपर उठ जाएं धरती से। हाँ, धरती से ऊपर उठना खेल नहीं है, क्योंकि धरती का जो आकर्षण है वो बहुत भयानक आकर्षण है। वो मोह, मोह रूपी धरती पर चल रहा है संसारी प्राणी, इसलिए वो गुरुत्वाकर्षण उसी को बोलते हैं। हैं? <laughs> नए नए प्रसंग आते हैं आप लोगों के ही पुण्य के उदय से, क्योंकि श्रोता का भी बहुत बड़ा पुण्य होता है, तब जा करके वह भाव, हाँ, भाव आ जाते हैं, नहीं तो बिल्कुल नहीं आ पाते हैं। ये गुरुत्वाकर्षण ये बहुत भयंकर रूप है। पेड़ में फल लगा है, जब तक वह उस डाल से उस फल का संबंध है तब तक वहां पर वह दोलायित है, किंतु जैसे ही उस डाल से उसका संबंध टूट जाता है तो गुरुत्वाकर्षण सीधे धरती पर ही वह गिर जाता है। बिल्कुल इसी को बोलते मोह। मोह के कारण ही संसारी प्राणी अपने आप को उठा नहीं पा रहा है, और अपने आप को उठाने वाला कौन सा तत्व है? मोह नहीं, किंतु मोह के अभाव में जो ज्ञान की परिणति है वही प्रत्येक जीव को ऊपर उठाने में वह सामर्थ्य वह रखता है। ज्ञान के बिना कभी भी उन्नति संभव नहीं। किंतु कौन सा ज्ञान है? वह वीतराग विज्ञान बोलते हैं। तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञानता। आ, समय पर पंक्ति आ जाए तो वह उस पंक्ति का महत्व भी है, अन्यथा ऊपर भी बैठे हुए महाराज होंगे उनको भी छड़ाला का ज्ञान होगा, किंतु समय पर वह आना चाहिए। तीन भुवन में सार कहा है। हम्म, तीन भुवन में सार होने के उपरांत भी अभी भी किसी को भोपाल याद आ सकता है, किसी को सतना, है, किंतु तीन भुवन कह रहे हैं, तीन लोक में यदि कोई सारभूत वस्तु है तो वह ज्ञान होकर के वह वीतराग विज्ञानता कहा। जब तक ज्ञान में वीतरागता नहीं आएगी, जब तक वह ज्ञान रागान्वित रहेगा, तब तक वह मोह से प्रभावित होता है, इसलिए वह धरती को छोड़ नहीं पाता। और धरती से चार अंगुल ऊपर उठे हुए रहते हैं कौन? प्रभु। हाँ, आप स्वर्ग का, स्वर्ण का सिंहासन रखो अथवा रतन का रखो, किंतु उसके ऊपर भी वह चार अंगुल ऊपर उठे हुए पाए जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि मोह रूपी धरती से वो ऊपर उठ चुके हैं। हाँ, मोह का अभाव हुए बिना ज्ञान प्रकट नहीं हो सकता। इसलिए ज्यादा ज्ञान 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 मत कहो, क्योंकि ज्ञान चिल्लाता है आपत्ति आने पर। ऐसा ही कुछ है ना। हाँ, ज्ञान चिल्लाता है जब विपत्ति आपत्ति आती है तो ज्ञान चिल्लाता है। उस समय धैर्य दिलाने वाली आस्था होती है, वही झेलती है उसको, आत्मा को झोल झेलती है, हैं? आत्मा झूलता है अपने मोह के कारण, किंतु उसको झेलती रहती है वह आस्था। इसलिए आपको क्या पसंद है? ज्ञान पसंद है क्या आस्था? हाँ, क्योंकि आस्था में ही आनंद आने वाला है, उसके बिना कोई रास्ता प्रशस्त नहीं हो सकता। इसलिए आस्था से हमारा वास्ता है, क्योंकि ज्ञान में आनंद यदि आता है तो बिना आस्था के संभव नहीं। इसलिए प्रत्येक छात्रों को भी ये धारणा बना लेनी चाहिए, कोई भी व्यक्ति छोटा बड़ा नहीं, व्यवहार की दृष्टि से छोटा और बड़ा सामने आता है और बड़ों के प्रति छोटे का कर्तव्य बनता है कि विनय करना, और बड़ों का कर्तव्य बनता है छोटे के प्रति वात्सल्य रखना और अभयदान देना। ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु हैं आप लोगों के लिए। जब कभी भी छात्राओं में मान लो आकुल व्याकुल परिणाम होते हैं, उस समय आप लोगों को संभालना चाहिए। यह भी एक, एक प्रकार से पीरियड है, उसमें एक पीरियड है, एक पीरियड इसके लिए भी देना चाहिए, अभयदान का एक पीरियड। हाँ बिल्कुल पक्की बात है। आहार को तो परोसना है, भोजन परोसना है, उससे भी महत्वपूर्ण आहार दान से भी महत्वपूर्ण अभयदान को परोसा जाता है। अभय के बिना जीवन ऐसा लगता है कि वह प्राण पखेरु उड़ रहे हैं ऐसा लगता है। इतना वह दीनहीन का अनुभव कर सकता है। इसलिए दीनहीन नहीं होना चाहिए और प्रभु की भक्ति और गुरु की भक्ति के माध्यम से आपका वह, आपकी वह आस्था बिल्कुल बलवती हो और वह आस्था यदि बलवती होगी तो ज्ञान में भी प्रौढ़ता आएगी और जो प्रौढ़ ज्ञान है फिर चिल्लाना बंद कर देगा। उसमें प्रौढ़ता जो आती है वह सम्यक दर्शन के माध्यम से आती है, क्योंकि वीतराग विज्ञानता कहा तीन भुवन में सार। वीतराग विज्ञानता है, और आगे हाँ शिव स्वरूप शिवकार। हाँ हमें याद नहीं था इसलिए हमने पूछा इसमें क्या दिक्कत है। हाँ, इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं, नहीं आती, बताने वाले तो काफी है ना, हमें क्या दिक्कत है। बताने वाले कोई नहीं हो तो झुंझलाहट हो सकती है, चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, उनके माध्यम से सुनने को मिलना चाहिए। हम आराम से सुन करके आपकी बात को भी आपके सामने हम रख देते हैं। हाँ, त्वदीयं वस्तु तुभ्यं समर्पितम मया। हाँ, तुमने जो वस्तु दी उसको तुम्हारे लिए हम समर्पित करते हैं, इसलिए कोई भी बात नहीं आती है हम दूसरे को पूछ लेते हैं, आगे का बताओ, वह उत्साह के साथ बताता है तो हमें ज्ञान हो जाता है। ज्ञान, ज्ञान जाता कहाँ है वो? क्योंकि शब्दों के माध्यम से ज्ञान उद्घाटित होता है, किंतु ज्ञान तो अपने भीतर ही रहता है। शब्द एकमात्र माध्यम है ज्ञान को प्रकट करने के लिए, क्योंकि ज्ञान के माध्यम से वस्तु को जाना जाता है, उसमें माध्यम शब्द है। हाँ, चाहे वह साहित्यिक शब्द हो चाहे वह सामान्य शब्द हो। हम्म, लड्डू परोसो ऐसा कह दिया तो लड्डू अच्छा नहीं लगता। मोदक कहो, बात तो ये कही है, मोदक कहने से उसमें कोई ज्यादा मिठास आ रहा हो ऐसा थोड़ी। हाँ, मोदकम देही ऐसा बोल दिया, बहुत साहित्य कहा, हमें लड्डू परोस दो, ये कहाँ है बात, ये कहीं, चाहे वह गंवार हो चाहे वह साहित्यिक कोई व्यक्ति हो, क्योंकि मिठाई मिठास तो दोनों को आ रहा है, इसलिए शब्दों में मिठास नहीं है, वस्तु में मिठास है, ज्ञान में मिठास है। इसलिए ज्ञान को प्रग-, प्रकट करने के लिए ये बहुत अच्छा आप लोगों का उत्साह, हमें उस उत्साह को देख करके प्रसन्नता है। और भविष्य में गुरुदेव ने जो परोसा है, मैं परोस नहीं रहा हूँ, ये ध्यान रखो, मैं किसी को परोस नहीं रहा हूँ, केवल जिन्होंने परोसा है उसको याद दिला रहा हूँ मैं।
उन्होंने क्या परोसा है उसको ध्यान दिला रहा हूँ, केवल मैं रिपीट कर रहा हूँ, दोहरा रहा हूँ जो बता चुके हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है ना, क्या कहा? दिया दे दिया, क्या है वो? गुरु ने मुझे प्रकट कर दिया, तो मैं थोड़े प्रकट कर रहा हूँ, गुरु ने प्रकट कर दिया, दिया दे दिया आपके हाथ में, और एक दिए के माध्यम से प्रकाश पर्याप्त मिल जाता है, क्योंकि ज्ञान के माध्यम से पूरा विश्व ही प्रकाशित होता है। इसलिए मैं आपके लिए ज़्यादा प्रकाश देने के मूड में नहीं हूँ, क्योंकि प्रकाश जो वस्तु प्रकाशित है जिसके द्वारा, फिर उसको क्या प्रकाशित करना है, है ना? बिल्कुल बिल्कुल रत्न दीपक है, क्योंकि उसके दिया तले अंधेरा जो है ना, वह रत्न दीपक के साथ घटित नहीं होता। रत्न का जो दीपक है उसका तल भी प्रकाशित है और आमूल चूल सब इर्द गिर्द सब परिसर प्रकाशित हो जाता है, बल्कि वह पूरा पूरा तीन लोक ही उससे प्रकाशित होता है। इसलिए गुरुदेव ने जो प्रकाश दिया है उस प्रकाश में हम भी अपने आत्म तत्व को देख रहे हैं और आप लोगों को भी अपने आत्म तत्व को देखने का पुरुषार्थ करना है। आप भी पुरुषार्थशील बने रहें और मैं भी पुरुषार्थशील बना रहूं, इस प्रकार मैं गुरुदेव से प्रार्थना करता हूं। अहिंसा परमो धर्म की जय। बोधि समाधि परिणाम शुद्धि स्वात्मोपलब्धि शिव सौख्य सिद्धि चिंतामणिम चिंतित वस्तुदाने त्वां वंदमानस्य ममास्तु देव। परम पूजाचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की जय। उनका ये कहना था कि आलोचक होना चाहिए, उससे हमें लोचन मिलते हैं। आलोचकों की आलोचना सुनने से हमें कोई विकल्प नहीं करना, हमें और दृष्टि मिलती है। हर एंगल से सोचने वाले लोग होते हैं अपने अपने दृष्टिकोण को लेकर के, किंतु व्यापक दृष्टिकोण जिसके अंदर रहता है वह इस प्रकार की आलोचना में वह नहीं लगता, किंतु वह आलोचना से ऊपर उठ जाता है।
हम ये कहना चाह रहे हैं कि विकास एक समय में नहीं होता। विकास करने के लिए धैर्य की आवश्यकता है, साहस की आवश्यकता है। प्रतीक्षा करने से वह कार्य हासिल नहीं होता। ज्ञान हासिल करने के लिए तुम प्रतीक्षा करते रहो, बात बनेगी नहीं। एक एक कक्षा के लिए एक एक साल दिए जाते हैं, तब कहीं जाकर के एक एक कक्षाओं को पार करके वह अग्रिम कक्षा में प्रवेश पाता है। नर्सरी में भी विकास होता है, किंतु वह विकास आप लोगों की दृष्टि में नहीं आता। किंतु जो नर्सरी में प्रवेश पाया है, जब तक प्रवेश नहीं पाया था और प्रवेश पाने के बाद यदि उसमें विकास यदि नहीं है तो अगली कक्षा में वह जा नहीं पाएगा, ये तो तय है। नर्सरी से एल के जी यू के जी में प्रवेश पाने का अर्थ है उसमें उसने विकास किया है, अन्यथा अगली कक्षा में प्रवेश एंट्री संभव नहीं है। किंतु वह विकास शायद मैं समझता हूँ एम ए कक्षा का जो छात्र है वह भी उस विकास को पकड़ नहीं पाएगा, क्योंकि दिमाग जिसका ज़्यादा चलता है तो वह उसकी दृष्टि सूक्ष्मता की ओर नहीं जाती है, और सूक्ष्म दृष्टि को जो रखता है वही जानता है कि इसका कितने परसेंटेज में विकास हुआ है। जो टीचर्स होते हैं, शिक्षक अथवा शिक्षिकाएँ होती हैं, ये उन्हीं का विषय है कि वस्तुतः इस बालक का प्रतिपल किस प्रकार विकास हो रहा है। यदि उनकी दृष्टि में विकास यदि नहीं दिखाई देगा तो संभव ही नहीं ये कार्य वहां तक पहुंच जाए। वह जानते हैं कि विकास इसी तरह से होगा और होता है, इसलिए बीज का अंकुरण जो होता है वह उसमें समय अपेक्षित है और सूक्ष्म विकास वह पकड़ में आता नहीं। उसको पकड़ने के लिए दृष्टि बहुत सूक्ष्म दृष्टि होती है। स्थूल दृष्टि से हम सूक्ष्म विकास को हम बुद्धि का विकास नहीं कर, बना पाएंगे।
क्योंकि एक-एक समय में ग्रोथ होता है, एक साथ ग्रोथ होता नहीं। यदि प्रथम समय में ग्रोथ नहीं मानेंगे तो दूसरे समय में भी ग्रोथ नहीं होगा, और ऐसी स्थिति में पूरे जीवन में ग्रोथ नहीं हो पाएगा, पक्की बात है। क्योंकि एक-एक समय में जो विकास हुआ है वही जा करके अपने को वह दृष्टि का विषय बन रहा है। इस ओर गुरुदेव की दृष्टि रही तब जा करके ये कार्य हुआ है। पूरे प्रतिभा स्थली में लगभग मेरे ख्याल से ढाई तीन हजार छात्राएं, ठीक है कह रहा हूं मैं, लगभग लगभग समझ लो, पहुंचने को। और सोचो, विचार करो, उस समय तीस चालीस छात्राएं थी, इसलिए लोग सोच रहे थे क्या कर रहे हैं महाराज, अब उनको देखना है। हाँ, यदि हो तो देख पाएंगे, नहीं तो जहां है वहां से देख ले, पक्की बात है। अर्थ ये है कि हमेशा विकास की ओर जिसकी दृष्टि नहीं है वह अपना न स्वयं का विकास कर पाता है, न दूसरे के विकास में अपना कोई योगदान दे पाता है। इसलिए व्यापक दृष्टिकोण होता, होना चाहिए। और गुरुदेव ने एक दोहा दी है हम लोगों के लिए, वो सामने रख रहा हूं, उनकी दृष्टि देखो। पंख नहीं, हाँ दोहा याद है सब बच्चों के मुख में, वह दिया, शायद मैं भूल सकता हूं, उसमें वह सहयोग देंगे, पक्की बात है। पंख नहीं पंकज बनो, मुक्ता बनो न सीप, दीप बनो जलता रहूं, प्रभुपद पद्म समेत अथवा गुरुपद पद्म समीप। हाँ, गुरु के समीप पहुंचना, गुरु के समीप और प्रभु के समीप पहुंचना बहुत कठिन होता है। हम बार-बार कहते हैं, और इन बालिकाओं के सामने हम इन बालिकाओं की कोई समीक्षा नहीं करना चाहता हूं, किंतु इन बालिकाओं के जो पालक हैं, अभि-, अभिभावक हैं, उनकी ओर दृष्टि रखो, वो क्या सोच रहे हैं। अब उनको समझ में आएगा कि वस्तुतः विकास इस ढंग से होता है। पंख नहीं, पंख का अर्थ कीचड़ होता है, हैं? उसके संपर्क में आने से मलिनता आती है। इसलिए पंख नहीं पंकज बनू का, पंकज का अर्थ क्या? हाँ, कमल।
हैं? पंके जातः पंकजः, जो पंक अर्थात कीचड़ में उत्पन्न होता है उसका नाम कमल है। किंतु हमें पंक नहीं बनना, किंतु पंकज बनना है, क्योंकि जो कमल बनेगा वह प्रभु के अथवा गुरु के चरणों में जाने का अवसर प्राप्त होगा। इसलिए गुरुदेव ने स्वयं के लिए ही उन्होंने इस प्रकार की भावना रखी है अपने आत्म विकास को लेकर के, मैं पंक नहीं पंकज बनूं। बने ऐसा नहीं कहा, बनूं, क्योंकि मैं स्वयं बनूँगा तो दूसरे भी बनेंगे। हम स्वयं धर्ममय जीवन बनाएँगे अपने जीवन को, तो सामने वाले का भी जीवन धर्ममय बन सकता है, उसके बगैर संभव नहीं। इसलिए स्वयं उन्होंने धर्म को आत्मसात करके और विश्व के लिए भी धर्म का क्या स्वरूप होता है उसको उन्होंने रखा है। जो स्वयं उजाले में रहता है, जो स्वयं प्रकाश में रहता है, वही दूसरे को भी प्रकाशित कर सकता है। स्वयं अंधेरे में रहने वाला व्यक्ति कभी भी दूसरे को प्रकाशित नहीं कर सकता। इसलिए गुरुदेव ने प्रकाश दिया है विश्व के लिए, और उनकी दृष्टि, उनकी भावना, उनकी भीतर की जो, अ, विशालता किस रूप में होगी हम अंदाज नहीं लगा सकते हैं। बार बार गुरुदेव की उपासना आराधना करते समय अपने आप को हम ऐसा महसूस करते हैं कि वस्तुतः जो साधना गुरुदेव ने की है, शायद ही हम उस प्रकार की साधना अपने जीवन में कर पाएँगे, क्योंकि परोपकार की भावना के बिना इस प्रकार ये संभव ही नहीं हो सकता। स्वयं चलना तो फिर भी सरल है, किंतु दूसरे को चलाना और उसमें भी छोटे-छोटे बालक बालिकाओं को चलाना खेल थोड़ी है। जो कॉलेज के छात्र हैं उनको पढ़ाना फिर भी सरल है, ऐसा गुरुदेव का कहना है, किंतु छोटे छोटे बालकों को उनके मन को संभालना, अपने मन को संभालना फिर भी सरल है, उनके मन को संभालना यानी उनके मन में क्या वेव्स उत्पन्न हो रहे हैं, जो तरंगे, जो क्या भावनाएँ उत्पन्न हो रही हैं, उनको पढ़ना बहुत कठिन होता है और उनको पढ़ाने के लिए स्वयं बालक बनना पड़ता है। और गुरुदेव ने यही कार्य किया। जब प्रौढ़ व्यक्ति पहुँच जाता है उनके चरणों में तो वह जा नहीं पाता। कई व्यक्ति गुरुदेव के पास पहुँचने के लिए मानसिकता बनानी पड़ती है, हम जाएँगे, हम क्या विचार रखेंगे, रख पाएँगे क्या नहीं रख पाएँगे, इस प्रकार उनके अंदर उथल पुथल देखने को मिलता है। किंतु ऐसे छोटी छोटी बालिकाएँ जो पहुँचती हैं उनके चरणों, कोई विकल्प नहीं, उन्हें यथाजात इसी को बोलते हैं। निश्चिंत हो करके पहुँच जाती हैं तो गुरुदेव भी उनके अनुरूप ही आचरण करना प्रारंभ करते हैं। उसके बिना बच्चों का मन लगना कठिन है। इसलिए आगम में भी लिखा है, जो आचार्य होते हैं उनके पास विशेष रूप से दो गुणों का उल्लेख आपके सामने कर रहा हूं। वो दो उल्लेख ये हैं कि अपकौतुको ऐसा कहा, अल्प कौतुक करते हैं, मनोरंजन करते, ज्यादा नहीं, लेकिन थोड़े बहुत करना आवश्यक होता है। नहीं है तो वो छोटे बच्चे तनाव में आ सकते हैं। गंभीरता उनके लिए सही नहीं है। उनके लिए मुस्कान हमेशा देने की आवश्यकता पड़ती है, उनके ओर देखने की आवश्यकता पड़ती है। तो उस समय वह उनका मन प्रफुल्लित होता है। वो जानते हैं कि बच्चे को, बच्चों को प्रफुल्लित किस प्रकार किया जा सकता है। उनके पास हर प्रकार की कलाएँ हमने देखी हैं। कोई चिरदीक्षित पहुँच जाता है तो बहुत जल्दी अपने आप के उपयोग को डाइवर्शन देते हैं, गंभीर मुद्रा उनकी हो जाती है और वह जाते समय कुछ बात करना चाहता है, मान लो वह चिरदीक्षित भी, वह लड़खड़ा जाता है। ऐसा क्यों? ऐसा ही है। बड़ों के सामने गंभीर इसलिए होते हैं गुरु क्योंकि उसके अंदर भी गंभीरता आ जाए।
ये उद्देश्य रहता है। हमारी गंभीरता के अभाव में उसका विकास रुक न जाए, ये उनको ख्याल रहता है। इसलिए बड़ों के सामने वह कभी मुस्कान आदि के रूप में वह चर्चा आदि नहीं करते हैं, किंतु बालकों के सामने उनको बालक बनना पड़ता है, क्योंकि सबका विकास वो चाहते हैं। पात्र के अनुरूप ही परोसा जाता है। और माँ की कुशलता जो होती है वह शायद मेरे ख्याल से पिताजी में वह कुशलता नहीं आती। माँ नवजात शिशु का पालन पोषण किस ढंग से करती है वही जानती है वो। आप कह सकते हैं ज्यादा देना चाहिए, किंतु गुरुदेव कहते हैं मात्रा मासी, अनुपात जो है माँ के अनुरूप होना चाहिए और उसके माध्यम से ही उसका विकास होता है, क्रमशः विकास होता है, अक्रम विकास नहीं हो सकता। क्रम का अर्थ समय पा करके उसमें विकास देखने में आता है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं मैं पंक नहीं पंकज बनूं। लक्ष्य ये होना चाहिए। पंकज बनू का अर्थ क्या? वह रूपक है, वह फूल बनना चाहते हैं, ऐसा अर्थ नहीं यहाँ पर है। नहीं तो शब्द के अनुरूप अर्थ लगाओगे तो सिद्धांत से बहुत बड़ी बाधा आएगी, क्योंकि कमल तो एकेंद्रीय होता है महाराज, तो हम एकेंद्रीय होना चाहेंगे क्या? नहीं। किंतु भाव क्या है उसका? मैं पंक नहीं, अर्थात पंक जो पंक होने से उसका पतन होता है, क्योंकि पंक हमेशा पद दलित होता है, पद दलित होता है, क्योंकि पद के पैरों के नीचे वह कीचड़ रहता है। किंतु हमें पद दलित नहीं होना, पंकज होना है। पंकज होगा तो निश्चित रूप से वह प्रभु के चरणों में जाने का अवसर। कुल मिलाकर ये भाव यही है, ये भगवान इस संसार परिभ्रमण से हम आपके पास कैसे आ पाएँगे? उनके समीप पहुँचने के लिए विकास करना पड़ेगा, उसके बगैर संभव नहीं। और मुक्ता बनो न सीप, सीप बनेंगे तो सीप की कोई वैल्यू नहीं है, किंतु मुक्ता की वैल्यू देख लो, जो जोहरी होता है उसका मूल्य, उसका मूल्यांकन वही कर सकता है। इसलिए सीप नहीं बनना है, पंकज नहीं बनना है, किंतु पंख नहीं बनना, किंतु क्या बनना है? हाँ, हम भूल जाएं, इसलिए हम भूल ना जाएं इसलिए पूछते रहते हैं ताकि हम, हमें याद हो जाए। हाँ, क्योंकि भूलने का समय आ रहा है ना, और आप लोगों की स्मरण शक्ति बढ़ रही है, क्योंकि विकासोन्मुख है आपका जीवन। इसलिए दीप बनूं जलता रहूं, प्रभु पद अथवा गुरुपद पद्म समीप। गुरु अथवा प्रभु के चरण कमल में मैं दीप बन करके जलता रहूं, अर्थात आस्था रूपी दीपक हमेशा जलता रहे, क्योंकि आस्था जिसके अंदर नहीं रहेगी प्रभु के प्रति अथवा गुरु के प्रति, तो वह कभी भी प्रकाश को प्राप्त नहीं कर पाएगा। श्रद्धा की किरणें जब प्रस्फुटित होगी, उसके माध्यम से ही आत्मा का अवलोकन होने का अवसर प्राप्त होगा, और प्रत्येक जीव के भीतर जो शक्ति है उसका भी दर्शन आस्था के बल पर ही हम कर सकेंगे। चाहे वह किसी भी पर्याय में जीव रहे, किंतु चैतन्य गुण से वह सहित है। चेतना जिसके अंदर नहीं है तो उसका कोई विकास की बात ही नहीं। जड़ का कोई विकास नहीं होता। किसका विकास होता है? चेतन का विकास होता है, आत्मा का अथवा जीव का विकास होता है। जीव द्रव्य को छोड़ करके अन्य जितने भी पदार्थ हैं उनमें कोई भी संवेदन की शक्ति है ही नहीं। वो सारे सारे अचेतन पदार्थ माने जाते हैं, और अचेतन जो वस्तु होती हैं उन्हें कोई आनंद नहीं आता, क्योंकि चैतन्य गुण का अभाव है। है? किसी वस्तु को दे करके आपको आनंद आ रहा है, उस वस्तु को आ रहा है? नहीं आता है। है? आता है? नहीं आता है। मान लो घड़ी है, आपने पेन रखा है घड़ी को, उसका आनंद आपको आ रहा है क्या घड़ी को? है, हमें या हमें कहने वाला भी जीव ही है। घड़ी नहीं कह सकते कि मुझे बहुत आनंद आ रहा है, देखो मेरी क्वालिटी देख लो। हाँ, मेरी कीमत तो आंक लो, उसके पास आंक नहीं, वो क्या आंकेगा। किंतु ज्ञेय पदार्थ को जानने वाला जो होता है वह ज्ञायक होता है, उसी का नाम जीव है। किंतु भौतिक युग में ज्ञेय का मूल्य तो आंखा जा रहा है, किंतु जो ज्ञाता दृष्टा जीव है उसका कोई मूल्य आंक नहीं पा रहा है। ये भौतिक युग है। इसलिए लौकिक क्षेत्र में जो कुछ भी पढ़ाई हो रही है, विद्या का विकास जिसको बोलते हो रहा है, वह सांसारिक क्षेत्र में काम में आने वाला वह ज्ञान माना जाता है। वस्तुतः उसको सम्यक ज्ञान नहीं बोलते। और किसी ने कहा था, किसी ने क्या अभी निवेदन करने वालों ने कहा कि महाराज सबकी ओर से हमारे लिए अल्प ज्ञान दें, हैं, ऐसा कहा, थोड़ा बहुत ज्ञान दें। उनका आशय तो पूरा ही था, लेकिन फिर भी उनका ये भाव था कि हमें थोड़ा बहुत भी मिल जाए तो उसको हम डाइजेस्ट कर पाएँगे, ऐसा उनका भाव था। बिल्कुल ठीक है, पूर्ण ज्ञान और अधूरा ज्ञान है। पूर्ण ज्ञान तो केवल ज्ञान है और हम और आपका अधूरा ज्ञान है, किंतु अधूरे ज्ञान में भी हम विभाजन करना चाहते हैं कि अधूरा ज्ञान एक सम्यक ज्ञान के रूप में है और एक विपरीत ज्ञान के रूप में। दोनों अधूरे हैं, किंतु जो विपरीत ज्ञान है, मिथ्या ज्ञान है, वह संसार में काम में आने वाला है, किंतु जो सम्यक ज्ञान है वह मुक्ति तक पहुंचाने में अथवा केवल ज्ञान को प्रकट कराने में वह साधकतम है, ऐसा कहा है। इसलिए सम्यक ज्ञान चाहे थोड़ा हो चाहे ज्यादा हो, वह पूर्ण ज्ञान के लिए वह उत्पन्न कराने में वही ज्ञान समर्थ है। इसलिए उस ज्ञान से हमें प्रयोजन है, भले ही वो दो अक्षर का भी ज्ञान हो, हमें कार्यकारी है, ये कहा है। ज्यादा से कोई मतलब नहीं, क्योंकि वस्तुतः ये जो मोक्ष मार्ग में जो ज्ञान काम में आ रहा है, ये अपने आप में कुंद कुंद स्वामी ने कहा है। क्या कहा है? जिनेंद्र भगवान के जो वचन हैं वे औषधि के काम में आते। जिन वयन मौसह मिनम, ऐसा कहा। जिनेंद्र भगवान के द्वारा बताए गए जो वचन हैं, शब्द हैं, वे औषधि के रूप में।
हाँ, और औषधि जो ली जाती है भरपेट नहीं है ना, इसलिए आपने सही कहा कि थोड़ा बहुत हमें मिल जाए तो थोड़ा ही दिया जाएगा, और हम भी ज़्यादा नहीं लेते हैं, क्योंकि औषधि तो औषधि मानी जाती, औषधि भोजन नहीं है, ध्यान रखो। औषध दान अलग होता है और आहार दान अलग होता है। आहार जो लिया जाता है वो भरपेट लिया जाता है, भले ही नाश्ता में थोड़ा लिया जाता है, ये बात अलग है। है? भोजन में ज़्यादा मिलेगा है, हैं? इसलिए भूख मर न जाए, इसलिए थोड़ा बहुत नाश्ता में परोसा जाता है। उसी प्रकार हमारे लिए मोक्ष तक पहुंचाने वाला जो ज्ञान है वह अत्यल्प मात्रा में भी हो तो हमें कोई भी विकल्प नहीं, क्योंकि उसके पास भी मोक्ष तक पहुंचाने में सामर्थ्य है, योग्यता है। इसलिए जो योग्य ज्ञान जो होता है वह सम्यक ज्ञान ही माना जाता है। बाकी जो कुछ भी ज्ञान है वह सांसारिक क्षेत्र में काम में आने वाला है। इसलिए समय आपका हो गया और मध्यान्ह में बड़ा प्रतिक्रमण है, पुनः आपके लिए थोड़ा बहुत और जो रहा गया है वह ज्ञान दिया जा सकता है। अहिंसा परमो धर्म की जय। बोधि समाधि परिणाम शुद्धि स्वात्मोपलब्धि शिवशोक सिद्धि चिंतामणिम चिंतित वस्तुदाने त्वामंद मानस्य ममास्तु देवी। परम पूजा आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की जय।